बच्चों यहाँ पर एक जीपी का क्वेश्चन बन गया। जीपी के लिए मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, हालांकि मैंने लेक्चर में दी है, लेकिन पता नहीं आप लोगों ने लेक्चर देख रखा या नहीं देख रखा। लेक्चर के अंदर मैंने ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन के बारे में बताया। इसका जो एनथ टर्म का फॉर्मूला होता है ये होता है ए आर और यहाँ पर आ जाता है एन माइनस के one, A R N minus के वन, ठीक है। ये ए एन का फॉर्मूला होता है। <clears throat> अगर यहाँ पर फर्स्ट टर्म की बात करोगे तो वो होता है ए, अगर सेकंड टर्म की बात करोगे तो वो होता है ए आर, थर्ड टर्म की बात करते हैं तो ये होता है ए आर की पावर टू, इसी तरीके से चलता रहता। ये जनरल फॉर्मूले से निकल कर आया था। अगर मैं तीसरी टर्म की बात करूँ तो यहाँ पर तीन रख दूंगा, ए आर और तीन माइनस के वन मतलब ए आर की पावर टू, ठीक है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं कोई सी भी टर्म। आपसे कह रखा है according to the question, question के हिसाब से आपसे कह रखा है कि product of second and eighth, तो सेकंड टर्म कौन सी हो गई ए आर, और 8th term कौन सी हो गई ए आर की पावर सेवन, ठीक है। इनका प्रोडक्ट जो है वो सिक्सटी फोर है, तो यहाँ से देखेंगे ये हो जाएगा ए टू are की पावर एट, ये आपको सिक्सटी फोर दे रखा है क्वेश्चन नंबर वन। तो आपसे कह रखा प्रोडक्ट बताओ फोर्थ का सिक्स्थ का, तो फोर्थ का कितना हो जाएगा ए आर की पावर थ्री और सिक्स का है आपके पास ए आर की पावर फाइव, इसका प्रोडक्ट बताओ। तो निकाल लेते हैं, ये हो जाएगा ए की पावर टू और आर की पावर एट, तो ए की पावर टू are की पावर एट ये वैल्यू आ चुकी है जो हमसे पूछी जा रही है, जबकि ये वैल्यू जो है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट सिक्सटी फोर है, ठीक है। तो ए टू are की पावर एट की वैल्यू कितनी है सिक्सटी फोर, तो इसका भी आंसर सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये भी समझ में आ गया होगा। जीपी के क्वेश्चन भी बहुत ईजी होते हैं, टफ बिल्कुल भी नहीं होते। चलिएगा अगले क्वेश्चन में आपसे मुलाकात करता हूँ। Thank you so much.